शान सुंदरी थेटर गुरूप और आर्पियम एकडमी के संयुक तत्वाधान में छे दिवसी टीचर ट्रेनिंग वर्कशाप का आयोजन ग्रीन सिटी इस्थ आर्पियम एकडमी में ड्रामा इन एजुकेशन टेक्निक पर अमरीका से आये शिच्छावीट डेनियल केलिन उधार लाया जा सकता है इस उसरफ पर ट्रेनिंग पराप्त करने वाले शिच्छकों को प्रमाणपत देकर सम्मानित किया गया साथी मुकासिती डाक्टर रादा मोंदास अगरवाल को इस मियत्ती चिन देकर इस मुख्या गया इस मोगे पर बड़ी संक्या में R.P.M. एक ने उसाथ का दूबू जीर, कि छब्मिश को कम नहीं है साहीच सा को डिसर्ट पांट नहीं होना चाहिए कि छब्मिश को पांटे एजान को कुछ को का हो आगते हैं कर दो चानल सब्सक्षा है सब्सक्राइब करें कि यर्म सब्सक्राइब नहीं होसकता, एक पत्थर को तभियत से उचाने हो, तो मैं एक साइज आप से कहूंगा, कि आपने इस यदि, इस यदि, आप इस रेडियर साभी सिच्छा पत्धी को बेवहाद पत्थरातर पर अपने चेन आप इस कुछ में लादू करें, आप एक बहुत बड़े सिच्छा आप अपने इस यदि, आपने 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 कि अंहार विए्ग पेलिग पेली पुछाफ दिस्टेंग कि अलाओ अजीन, कि कि अधिकर था बिल्काफ औरचिट, कि अंधिग पड़सब लाइड कि थीक अलाओ, योग कि अविप मैं आर्पीयम एकेडमी बख्षिपूर ब्रांच की प्रधानाचारे हेमलत अधिरपाथी एडमी ग्रूप ऑफिस स्कूल्स के शाखा ग्रीन सिटी ब्रांच में युएसे से आए हुए डेनियल एकेलिन ने हमारे साथ 6 दिनों की कारेशाला रखी थी जिसमें उन्होंने बच्चों को साहित्य या दूसरे कोई भी विशय ड्रामा के माध्यम से किस प्रकार पढ़ाया जाए इस बारे में उन्होंने अपने विचार रखे अलग-अलग गतिविधियों के माध्यम से हमें सिखाया अलग-अलग एक्टिविटीज कराई बच्चों के अंदर किस तरह सोचने समझने की शक्ती को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं व्यावारिक तौर पर कैसे उन्हें मुखर बनाएं बाहरी समाज को फेज करने के लिए ये सारी चीजें हमें उनसे सीखने को मिली इस कारेशाला में आर्पियम अकैडमी ग्रूप आफ स्कूल के तमाम ब्रांचेस के प्रिंसिपल्स और टीचर्स के साथ-साथ बेसिक सिक्षा परिशत की तरफ से आई हुए सिक्षकों का भी अच्छा खासा सहीयोग हमें रहा और उससे भी ज़्यादा सहीयोग रहा श्याम सुंदरी थेट्रिकल ग्रूप की संचाली का रीना सिंग जी का जिनके माध्यम से जिनके सहीयोग से ये कारेशाला समभव हुई थी और हमारे चेरमेन श्रियाजाईशाही जी के नितरत्व में हमें इस विशाल परांगर में इस कारेशाला का आयुजित करने का अवसर मिला हम उनके आभारी हैं, हम आभारी हैं डेनियल एकलिन जी का और हमें विश्वास है, उन्होंने जो भी तकनिक और जो भी तरीके हमें बताए कि किस तरह हम क्लास्रूम्स को एक्टिव कर सकते हैं, वो निस्सन दे, आने वाले समय में सिर्फ पुर्वान चल ही नहीं, पूरे भारत के विद्यार्थियों के लिए बहुत लाबदायक सिद्ध होगा, जी हाँ, इस दौरान सारी प्रतिभागियों को सर्टिफेकेट और स्मॉल टोकन ओफ लव के रूप में एक छोटे-छोटे गिफ्ट भी दिये गए हैं, ताकि सारी प्रतिभागियों का मनोबल और उचा हो और आने वाले समय में अगर ऐसी कारेशाला हमायोजित करते हैं, जो कि हमें विश्वास है, निकट भविश्य में हम फिर करेंगे, उसमें उनकी प्रतिभागिता फिर से बनी रहे